और मेरे भाइयों क्या हाल है, तो आ चुके हैं एक और नई वीडियो के साथ वापिस। और आज की इस वीडियो में बात करेंगे ऑफिशियली Realme UI 3.0 and Android 12 के फर्स्ट अपडेट के बारे में, जो कि आज ऑफिशियली Realme ने रोल आउट कर दिया। वेल आपको बताऊंगा कौन-कौन से फीचर्स आप लोगों को देखने को मिलते हैं और किस-किस डिवाइस में ये जो अपडेट है फर्स्ट बैच के अंदर देखने को मिला है। तो ओवरऑल वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, हर एक फीचर जो है वो ऑफिशियली आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो एक एक पॉइंट आपको अच्छे से एक्सप्लेन करके समझाऊंगा। अगर आपको वीडियो कहीं पर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, और इस टाइप की वीडियो अगर आप लोगों को फ्यूचर में और चाहिए तो नीचे आप लोगों को लाल कलर का बटन मिलेगा, सब्सक्राइब कर लेना। इसी के साथ बेल आइकन को आप लोग ऑल पे प्रेस कर सकते हो। सो चलिए without wasting any more time let's get started. अब दोस्तों बात करें अपडेट की, उससे पहले आप लोग वर्जन और साइज को एक बार चेकआउट कर लें। वेल आपको वर्जन देखने को मिलेगा C.03 और साइज देखने को मिलेगा अप्रॉक्स फाइव जी बी के आसपास। और यहाँ पर ये जो अपडेट है अभी तक Realme के सिर्फ फ्लैगशिप डिवाइसेस जैसे कि Realme GT Master Edition, Realme GT Neo 2, इन्हीं डिवाइसेस को देखने को मिला है। अब दोस्तों बात करें फीचर्स की, तो ये जो अपडेट है आप लोगों को ट्रायल वर्जन के अंदर देखने को मिला है। तो आप लोग वेट करना, जब तक स्टेबल में नहीं आता सब यूजर्स को ये जो अपडेट है वो देखने को नहीं मिलता। अब दोस्तों बात करें सबसे पहले फीचर्स की, तो वो फीचर्स रहा आपके Notification Panel को लेकर के। काफ़ी ज़्यादा यूजर वेट कर रहे थे कि यार Realme UI 3.0 में Notification Panel जो है वो चेंज होगा कि नहीं होगा। तो फाइनली Realme UI 3.0 के अंदर कुछ इस टाइप का जो Notification Panel है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा, कुछ इस टाइप का यूआई होगा और सबसे ऊपर आप लोगों को जो शेयरिंग के ऑप्शंस है वो भी देखने को मिलेंगे। वेल इस Notification Panel के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था, तो आप लोगों को पता हुआ कुछ इस टाइप का जो Notification Panel है वो देखने को मिलेगा। और जो नॉर्मल यूआई होगा आप लोगों के Notification Panel का वो कुछ इस टाइप का आप लोगों को देखने को मिलेगा। ऊपर आप लोगों की नोटिफिकेशन की बार होगी जो काफी अच्छी लग रही है, मुझे तो मिनिमल डिजाइन काफी पसंद आया। आप लोगों को ये डिजाइन कैसा लगा आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। दोस्तों बात करें अगले फीचर्स की, तो वो फीचर्स रहा पर्सनलाइजेशन का सेक्शन। वेल Realme UI 2.0 के अंदर कुछ इस टाइप का जो पर्सनलाइजेशन का सेक्शन है वो आप लोगों को देखने को मिलता था। यहाँ पर आप लोगों को theme, wallpaper, icon style, app layout जो चेंज करने के जो ऑप्शन थे सेम सेम देखने को मिलते थे, लेकिन Realme UI 3.0 के अंदर कुछ इस टाइप का जो पर्सनलाइजेशन का सेक्शन है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा। यहां पर ऊपर आप लोगों को वॉलपेपर, थीम, एओडी और Notification Panel और आइकन को चेंज करने के बड़े-बड़े ऑप्शन देखने को मिलेंगे। नीचे आप लोगों को थीम, फॉन्ट और जो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर के ऑप्शंस हैं वो देखने को मिलेंगे। और मुझे इस टाइप का जो पर्सनलाइजेशन का सेक्शन है काफी पसंद आया। आप लोगों को कैसा लगा ये आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, लेकिन जो लुक है भाई काफी अच्छी लग रही है। तो बात की जाए गेम स्पेस की, तो काफी सारे यूजर्स को वेट था क्या Realme UI 3.0 के अंदर वॉइस चेंजर का फीचर्स देखने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा, क्योंकि Realme UI 2.0 के गेम स्पेस के अंदर वॉइस चेंजर और 4D vibration के जो फीचर्स थे वो डिसेबल थे।
अगर आप लोग देखें तो Realme UI 3.0 का गेम स्पेस कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर ऑफिशियली आपको 4D vibration और जो वॉइस चेंजर के फीचर्स हैं वो देखने को मिल जाएंगे। और ये जो फीचर्स हैं अभी तक सिर्फ फ्लैगशिप डिवाइसेस में देखने को मिलेंगे, जो मीडिया बजट के डिवाइसेस हैं उनमें अभी तक ये फीचर्स अनेबल नहीं किए हैं। तो बात की जाए सेटिंग के इंटरफेस को लेकर के और अबाउट फोन आप लोगों को Realme UI 3.0 के अंदर कैसा देखने को मिलेगा। वेल Realme UI 2.0 के अंदर कुछ इस टाइप का सेटिंग का इंटरफेस था और जो आप लोगों को अबाउट फोन देखने को मिलता था वो कुछ इस टाइप का देखने को मिलता था। लेकिन Realme UI 3.0 के अंदर जो सेटिंग का इंटरफेस होगा कुछ इस टाइप से आप लोगों को देखने को मिलेगा, जहां पर पूरा का पूरा जो एंड्रॉयड की फीलिंग है वो आप लोगों को देखने को मिलेगी और साथ में यहाँ पर जो आपके आइकन पैक्स हैं वो भी मिनिमल आप लोगों को देखने को मिलेंगे। इसी के साथ अबाउट फोन की बात करें तो कुछ इस टाइप का अबाउट फोन का यूआई होगा, जहां पर ऊपर आपके डिवाइस का नाम और स्टोरेज देखने को मिलेगी, नीचे आपके डिवाइस की पूरी स्पेसिफिकेशन जो है, एंड्रॉयड वर्जन और आपके ओएस का क्या वर्जन है वो आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो Realme UI 3.0 में कुछ इस टाइप का अबाउट फोन मिलेगा और कुछ इस टाइप की जो सेटिंग का यूआई है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा। अब दोस्तों ये तो बात हो गई Realme UI 3.0 और एंड्रॉयड 12 के अपडेट को लेकर के। जो जो मेन फीचर्स ऐड हुए थे वो मैंने आपके साथ शेयर कर दिए। इसके साथ जो चेंज लॉग था और अपडेट के फीचर्स थे वो भी आपको बताए। अब दोस्तों इसके साथ आपको ऑफिशियली प्रूफ भी बता दूं कि ये रही ऑफिशियली पोस्ट कि Realme GT जो है उसके लिए एंड्रॉयड 12 का जो वर्जन है उसकी रिक्वायरमेंट जो है वो स्टार्ट कर दी गई है और यहाँ पर आप लोगों को किस प्रकार से अप्लाई करना है वो भी बताया है और जो अपडेट का पैकेज है इसका लिंक भी आ चुका है। अगर आपके पास Realme GT है, अगर आप उसको अपडेट करना चाहते हो तो उसका लिंक मैं आप लोगों को अपने टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा, तो आप लोग जाकर के मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। और आप लोगों के विश्वास के लिए ये रहा ऑफिशियली पोस्ट, ताकि आपको विश्वास हो जाए कि ये फेक नहीं है। दोस्तों इसके साथ Realme UI 3.0 के अंदर कुछ इस टाइप का फोन मैनेजर जो है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा। नीचे आपको होम और मोर का सेक्शन देखने को मिलेगा, जहां पर काफी ज्यादा नए फीचर्स हैं और नया यूआई आपको देखने को मिलता है। इसके साथ फाइल मैनेजर की बात करें तो कुछ इस टाइप का जो फाइल मैनेजर है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो कि ऑफिशियली अवेलेबल है। अगर आप लोग भी अपने सिस्टम एप्लीकेशंस को और Realme UI 3.0 के फीचर्स लेना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को officially Realme system app updater Telegram group का लिंक मिलेगा। इस ग्रुप को जाकर के ज्वाइन कर लेना और यहाँ पर आपको daily Realme and Oppo device की जितनी भी सिस्टम एप्लीकेशंस के अपडेट्स हैं वो देखने को मिल जाते हैं और Realme UI 3.0 की सिस्टम एप्लीकेशंस के अपडेट सबसे पहले इसी टेलीग्राम ग्रुप में आपको देखने को मिलेंगे और कुछ इस टाइप के जो फीचर्स हैं वो भी आपको देखने को मिल जाएंगे। तो फाइनली दोस्तों इतना ही इस वीडियो में, मैं मिलूंगा आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।